नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिथुन राशि 28 जनवरी से लेकर 31 जनवरी 2022 बड़ी अच्छी खुशखबरी मिलेगी। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मिथुन राशि वाले जातकों के लिए 28 जनवरी, 29, 30 और 31 जनवरी 2022 तक का समय कैसा रहेगा। इन चार दिनों में वह कौन सी बड़ी अच्छी खुशखबरी है जो मिथुन राशि जातकों आपको मिलने जा रही है। तो मिथुन राशि के जातकों, सबसे पहले चलिए दिन की शुरुआत कर लेते हैं। दिन की शुरुआत होगी माघ मास के कृष्ण पक्षी एकादशी तिथि से, यानी षटतिला एकादशी से शुरुआत होगी और माघ मास के कृष्ण पक्षी चतुर्दशी तिथि को समाप्ति। और चंद्रमा की बात करें तो चंद्रमा वृश्चिक राशि, धनु राशि और मकर राशि में गोचर करेंगे, यानी कि मिथुन राशि के जातकों आपके छठे भाव, सप्तम और अष्टम भाव पे चंद्रमा गोचर करेंगे। तीन भाव सक्रिय रहेंगे। सूर्यदेव की बात करें तो सूर्यदेव मकर राशि में रहेंगे और शनिदेव के साथ युति बनाएंगे आपके अष्टम भाव पे। और 31 यानी कि जनवरी के दिन तीन ग्रहों की युति बनेगी। अब यहाँ पर चूंकि चार ग्रहों की युति बनेगी, पहले से बुध भी विराजमान है आपके राशि के स्वामी और चंद्रमा भी आ जाएंगे, तो बुधादित्य राजयोग का निर्माण होगा। और साथ ही शुक्रदेव का 30 जनवरी के दिन वक्री से मार्गी स्थिति में आएंगे, तो ये भी एक बड़ा परिवर्तन होगा। और बृहस्पति आपके भाग भाव पे रहेंगे, राहु वृषभ में, केतु वृश्चिक में रहेंगे। तो ये थी कुछ ग्रह ग्रह गोचरी स्थितियां। अब इन्हीं के आधार पर जानेंगे मिथुन राशि जातकों कि आपके लिए 28 जनवरी से 31 जनवरी 2022 तक का समय कैसा रहेगा, कैसा आपका करियर रहेगा, कैसा व्यापार रहेगा, कैसा बिजनेस और साथ ही दाम्पत्य जीवन, प्रेम संबंध, स्वास्थ्य, एजुकेशन कैसा रहेगा, पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा। तो चलिए मिथुन राशि के जातकों सबसे पहले बात कर लेते हैं आपके करियर और बिजनेस व्यापार के बारे में। तो मिथुन राशि के जातकों 28 जनवरी से 31 जनवरी 2022 तक का जो समय रहेगा करियर के लिहाज से बहुत अच्छा रहेगा। कई महत्वपूर्ण अवसर आपको प्राप्त होंगे। आपने अगर पहले से प्रयास किए थे जो वो प्रयास आपके सफल रहेंगे, जैसे कि प्रमोशन को लेकर या फिर आप जो भाग दौड़ कर रहे थे अपने करियर में कुछ उपलब्धियों को लेकर, उसमें सफलता प्राप्त होगी। साथ ही बड़े अधिकारियों से तालमेल अगर बेहतर बना के चलेंगे तो मिथुन राशि को 28 जनवरी से 31 जनवरी 2022 तक का समय बहुत अच्छा रहेगा। बड़ी कंपनियों से आपको ऑफर आ सकता है जॉब के लिए, जो आपके लिए काफ़ी बेहतर होगा। कई महत्वपूर्ण अवसर प्राप्त होंगे। कई महत्वपूर्ण अवसर के साथ साथ कई योजनाओं का लाभ ले पाएंगे। तो ये जो स्थितियां रहेंगी बहुत ही बेहतर रहेंगी। हर प्रकार की संभावनाओं का निर्माण होगा। कई महत्वपूर्ण लाभ देखने को मिलेगा। साथ ही बिजनेस व्यापार में आपको लाभ देखने को मिलेगा। मिथुन राशि को बिजनेस व्यापार में आपको बड़ी अच्छी खुशखबरी, कोई महत्वपूर्ण डील के रूप में सफलता प्राप्त होगी, डील में कामयाबी प्राप्त होगी। साथ ही मिथुन राशि को आपका रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा, इनकम आय में वृद्धि होगी, पहले से कहीं ज़्यादा मुनाफा देखने को प्राप्त होगा। यानी कहा जाए तो स्थितियां काफ़ी बेहतर होगी, हर प्रकार की संभावनाओं का निर्माण होगा।
लॉटरी सट्टे में भाग आजमाएंगे तो लाभ होगा, इनकम आय में वृद्धि होगी, साथ ही आकस्मिक रूप से धन का लाभ होगा। जमीन प्रॉपर्टी बेच सकते हैं, खरीद सकते हैं, नए भवन का निर्माण करा सकते हैं इन चार दिनों में। ये चार दिन मिथुन राशि को आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा, क्योंकि इस महीने का लास्ट ये चार दिन रहेगा। तो इसमें आप अगर मेहनत करते हैं या कोई चीज़ प्राप्त करना चाहते हैं और काफ़ी दिनों पहले, यानी बहुत दिन पहले मिथुन राशि को अगर आपने प्रयास किया था या फिर आपने बिजनेस व्यापार में धन लगाए थे तो अब जाकर आपको सफलता प्राप्त होगी, यानी कि इन चार दिनों में विशेष उपलब्धियां प्राप्त होंगी। पार्टनरशिप में बिजनेस व्यापार करते हैं तो मिथुन राशि को बड़ी अच्छी खुशखबरी आपके एक दूसरे के प्रति यानी कि अपने संबंधों को और भी प्रगाढ़ता देंगे और अपने बिजनेस व्यापार में मजबूती के साथ खड़े रहेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा धन लाभ कमाएंगे। इनकम आय में वृद्धि होगी। बैंकिंग के क्षेत्र से आपको बड़ी अच्छी खुशखबरी मिलेगी, क्योंकि यहाँ पर देखा जाए तो मिथुन राशि को आपके लोन वगैरह मिलने के योग बन रहे हैं, तो विशेष उपलब्धियां भी मिल रही है, विशेष लाभ मिल रहा है। साथ ही पारिवारिक मुद्दे जो अनसुलझे थे सुलझेंगे, परिवार में खुशियों का वातावरण देखने को मिलेगा, परिवार में यानी कि बहुत अच्छी स्थिति रहेगी। परिवार में बड़ी अच्छी खुशखबरी अविवाहित जातकों के लिए मिलेगी। जो अविवाहित जातक हैं उनके लिए नए रिश्ते आएंगे और शादी विवाह का आयोजन होगा। जिनका पहले से ही रिश्ता तय है उनके शादी विवाह के वो बंधन में बनते नजर आएंगे। तो कुल मिलाकर कहा जाए तो स्थिति काफ़ी बेहतर हो रही है, हर प्रकार से आपको लाभ मिल रहा है, कई महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ लेंगे, कई महत्वपूर्ण चीज़ें हो रही है। और मिथुन राशि के तो निश्चित तौर पर कहा जाए तो घर में शुभ मंगल कार्य होंगे, धर्म कर्म के कार्य होंगे, बड़े भाई बहनों को सहयोग प्राप्त होगा, माता पिता के स्वास्थ्य में लाभ होगा, माता पिता आपके कार्यक्षेत्र में आपकी मदद करेंगे जो आपके लिए काफ़ी बेहतर होगा। यानी कहा जाए तो हर स्थितियां बेहतर हो रही है, हर प्रकार की संभावनाओं का निर्माण हो रहा है। और यहाँ पर वैवाहिक जीवन की बात करें तो वैवाहिक जीवन में भी जो उतार चढ़ाव थे खत्म होंगे। मिथुन राशि को 28 जनवरी 29 जनवरी का दिन यानी कि कहा जाए तो नौकरी के लिहाज से बहुत अच्छा रहेगा, परिवर्तन के योग दिखाई देंगे, स्थानांतरण के योग दिखाई देंगे। साथ ही साथ कहा जाए तो जो यानी कि आपके लिए 29 और 30 जनवरी का जो दिन होगा ये भी बहुत मुख्य तौर पर कहा जाए तो अच्छा होगा, क्योंकि इस दिन चंद्रमा आपके सप्तम भाव पे रहेंगे। तो यहाँ पर देखें तो पार्टनरशिप में, बिजनेस व्यापार में और आपके जीवन साथी से दोनों जगह आपको लाभ होगा, दोनों जगह बड़ी अच्छी खुशखबरी मिलेगी। जैसे कि अगर आप किसी के साथ साझेदारी में बिजनेस व्यापार करते हैं तो यहाँ पर धन लाभ आपके यानी कि एक दूसरे के प्रति काफ़ी सहानुभूति होगी और अपने बिजनेस का विस्तार कर सकते हैं या पारदर्शिता रखना होगा। वहीं दाम्पत्य जीवन में खुशियां प्राप्त होंगे, संतान को लेकर जीवन साथी कंधे से कंधे मिलाकर चलेंगे और महत्वपूर्ण अवसर प्राप्त होंगे। जीवन साथी के साथ मतभेद खत्म होंगे, संतान की कामयाबी, संतान की उन्नति से मन प्रसन्न रहेगा। प्रेम संबंधों की बात करें तो मिथुन राशि को प्रेम संबंध भी काफ़ी अच्छा रहेगा इन चार दिनों में, क्योंकि 28 जनवरी से 31 जनवरी बहुत अच्छा रहने वाला है, लाभ मिलेगा। हालांकि आपको 31 जनवरी के दिन थोड़ा सा गाड़ी वाहन का प्रयोग कम करना है और कुछ गुप्त शत्रुओं से थोड़ा सावधानी बरतनी है। कोई आपके काम काज में थोड़ी रुकावट डालने की कोशिश करेगा या फिर कोई बिजनेस व्यापार में अचानक व्यवधान पड़ सकता है इकतीस जनवरी के दिन, इसलिए थोड़ा सा ध्यान रखें। तो कुल मिलाकर कहा जाए तो आपको विशेष तौर पर ध्यान रखना होगा।
और मिथुन राशि को यहाँ पर उनके साथ अपने लव पार्टनर के साथ शादी विवाह के लिए चर्चाएं कर सकते हैं, उनके साथ घूमते फिरते नजर आएंगे, एंजॉय करते हुए नजर आएंगे। और मिथुन राशि को पढ़ाई लिखाई के मामले में भी काफ़ी अच्छा रहने वाला है। पढ़ा हुआ लिखा याद रहेगा, पढ़ाई लिखाई के प्रति आपका ध्यान फोकस बना रहेगा। और यहाँ पर देखा जाए तो स्वास्थ्य का भी विशेष रूप से ध्यान रखना होगा। स्वास्थ्य के प्रति कोई भी लापरवाही न करें, क्योंकि अभी कुछ बीमारियों के चलते कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ेगा, तो ज़्यादा भीड़ भाड़ इलाके में जाना पसंद नहीं करेंगे। मिथुन राशि के को लेन देन का मामला किसी के साथ न करें, किसी को उधार कर्जा ना दें, ऋण कर्ज ना दें, नहीं तो पैसा फंस सकता है, तो आपको थोड़ा ध्यान भी रखना होगा। यात्रा करते समय अपनी कीमती चीज़ की देखरेख जरूर करें, नहीं तो चोरी होने का या फिर खोने का भी डर बना रहेगा। मिथुन राशि को किसी प्रोफेशनल व्यक्ति से जान पहचान मुलाकात जो आपके लिए काफ़ी लाभदायक रहेगी। और मिथुन राशि को यहाँ पर देखा जाए तो कुछ विशेष कागजात पर दस्तखत करने से पहले अच्छी तरह से जांच ले, पड़ताल ले, नहीं तो धोखा भी हो सकता है। कोई आपके पीछे यानी पीठ पीछे आपकी बुराई भी कर सकता है, थोड़ा सा आपको ध्यान रखना होगा। हालांकि सामाजिक क्षेत्र में आपका मान सम्मान बढ़ेगा, सामाजिक स्तर में आपकी लोकप्रियता बढ़ेगी मिथुन राशि को, और आपका बोलबाला रहेगा। कुछ महत्वपूर्ण लोगों से मुलाकातें होंगी जो आपके लिए काफ़ी बेहतर हो रही है, हर प्रकार की संभावनाओं का निर्माण करेगी। तो मिथुन राशि को स्थितियाँ काफ़ी बेहतर हो रही है, हर प्रकार से आपको लाभ मिल रहा है और ये जो चार दिन रहेंगे बहुत अच्छे रहेंगे। कई लोगों से जो आपके संपर्क होंगे बहुत अच्छे रहेंगे। कुछ विशेष उपाय भी कर सकते हैं तो लाभ होगा, जैसे कि अगर आप तिल का दान करें, चूँकि एकादशी भी है, अट्ठाईस जनवरी के दिन एकादशी है, और आप तिल का दान करें इस समय और तिल से स्नान करें इन चार दिनों में और तिल का सेवन करें और आप तिल का दान करें, तिल का सेवन करें, भगवान विष्णु जी को आप तिल जरूर अर्पित करें तो विशेष मनोकामनाएं पूरी होंगी। तो ये था मिथुन राशि वाले जातकों के लिए इन चार दिनों का राशिफल, यानी 28 जनवरी से लेकर 31 जनवरी 2022 तक का राशिफल। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय शनिदेव।